अगर आपको सरदर्द के हमेशे बहुत अक्लीफ रहती है तो इस वीडियो को तो पूरी तरह से आं तक देखे है इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान से की जाने वाली एक घरगूती तक्निक आपको उता हूँगे जिसकी मदब से आप अपने हेरे को सरदर्द को बहुत ही असानी से अपने कि इपशोर में कर सकते हैं बिना किसी दवाई के जी हां और उसके पहले अगर अबी तरह आपने हमारे जान को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजे बिलकुल नी शुल्ख है बटन बिलकुल नीचे है मेरा नम जिकरांज सावन है प्री सब्सक्राइब करें मेरे चानल सावंज योगा को और बेल आइकन दबाए सबसे पहले मेरे विडियो को देखने के लिए जान्यवाद बहुत अच्छा लागा आपने इस वीडियो के पर क्लिक किया है जैसे कि आप जानते हैं हम हमेशा आपके साथ ऐसा कॉंटेंट हैं जिसकी मदद से आप अपने जीवन को थोड़ा सा सेस्ता से थोड़ा सा और खुशी के दाफियत करते हैं सरदर्द होना और हैटेक रहना माइगरेन रहना बहुत कमन सी चीज है तो उसमें आप क्या कर सकते हैं नॉर्मल यह आप क्या करते हैं आप उठाते हैं कोई तो anti-inflammatory drug aspirin जो इस तरह से आती है और उसे करते हैं आप मुह में डालते हैं और पी लेते हैं पानी और थोड़ी दिन में शायद आपका सरदर्द होना रूप भी जाता हो पर यह अगर आप over the period आप aspirin लेते रहते तो उसका बहुत ही भयंकर एफेक्ट होता है आपकी पूरी system पर आपकी पूरी internal organs पर तो इसमें आप क्या कर सकते हैं देखिए सबसे अच्छी चीज जो आप कर सकते हैं व आप खाएंगे बादम जीना 5-15 आप बादम खाके देखिए जबी भी आपको दर्द हो तो आप बादम खाएं और basically बादम में हो तक हैं बादम में अच्छी मातरा में मगनीशिम होता है और यह मगनीशिम आपकी सरदर्द को बहुत हद तक कंच्रोल में लेके आता है तो जो लोगों को हमेशा माइकरें रहता है, हैदीक रहता है, बहुत एंगजाइटी रहती है, बहुत बिप्रेशन रहता है, या आप बहुत स्ट्रेस में रहते हैं, इसकी वज़ज़े से आपको हमेशा सरदर्द होता रहता है, तो उसमें आप definitely यह करके देखिए, आपको ब प्रेइन की फंक्शन बियुस से अच्छी होगी जब आपको हो सरदर्द इंस्टेट ओफ गई पर एस्प्रेइन या कोई ऐसी चीज जो अच्छी नहीं है गो फर नाश्रल थिंग अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा यूस्कुल लगा तो इसे बिल्कुल अभी अपन सब्सक्राइब करें मेरे चानल सावंत योगा को और बेल आइकन नबाए सबसे पहले मेरे वीडियो को देखने के लिए